हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में, और आप सभी को हैप्पी दिवाली। सेफ रहिएगा, पटाखे अगर छोड़ रहे हैं तो अपने हाथ का ध्यान रखिएगा। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RRC group D का आपका एग्ज़ाम हो चुका है, आंसर की आ चुकी है। अब बहुत से कैंडिडेट का एक सवाल है कि वो ऑब्जेक्शन आंसर की आएगी या नहीं आएगी। ऑब्जेक्शन हमने कर दिए हैं, फाइनल आंसर की कब आएगी, कैसे आएगी, रिजल्ट आपका कब तक आएगा। तो इस वीडियो में हम इन सारी चीज़ों पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कितना ऑब्जेक्शन हुआ है। तो लगभग लगभग सभी शिफ्ट में एक या दो सवाल और इनसे भी ज़्यादा ज़्यादा सवाल जो हैं सभी शिफ्ट में गलत पाए गए हैं। एक से ज़्यादा शिफ्ट के अंदर दो से तीन सवाल भी गलत पाए गए हैं, यानी कि बहुत कम शिफ्ट आपकी ऐसी हैं जहां पर आपको एक भी सवाल गलत नहीं मिला है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एग्ज़ाम हुए थे, काफ़ी ज़्यादा दिन, काफ़ी ज़्यादा शिफ्टों में एग्ज़ाम हुए थे। तो सारी शिफ्ट के एग्ज़ाम को एनालाइज करना या फिर उनके पेपर को लेके एनालाइज करना कि भाई कौन सा सवाल गलत है कौन सा सही है, ये थोड़ा सा मुश्किल काम है और लेंथी प्रोसेस भी है। अगर कोई टीचर इस तरीके से एनालाइज करेगा तो उसको एक से डेढ़ महीना लग जाएगा अगर अकेले एनालाइज करेगा तो। बाकी अगर उसकी टीम है तो जल्दी भी आपको बता सकता है कि इस शिफ्ट में इतने गलत सवाल हैं, इतने गलत सवाल इस शिफ्ट में हैं। तो आप सभी ने गलत सवाल पर ऑब्जेक्शन कर दिए हैं। अब जो ऑब्जेक्शन के बाद क्या होगा, तो ऑब्जेक्शन के बाद जो आपकी फाइनल आंसर की आएगी वो आपकी रिजल्ट के साथ भी आ सकती है। ज़्यादातर तो रिजल्ट के साथ ही आती है, बाकी अगर पहले भी इस बार आ सकती है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली जो चांसेस हैं आपके वो रिजल्ट के साथ ही आएगी। यानी कि अगर आज आपका रिजल्ट अनाउंस होता है तो आज ही आपकी आंसर की भी फाइनल आ जाएगी। उसमें आप चेकआउट कर सकते हैं कि किस शिफ्ट में कितने गलत सवाल हैं, हमें कितना बोनस मिला है, कितना हमारे शिफ्ट में गलत सवाल थे, वो सब आप उसमें चेक कर सकते हैं। कोई भी पहले नहीं आती। और ये भी मैं आपको बता दूं कि फाइनल आंसर की आपकी ज़रूर आएगी, क्योंकि आप सब भी जानते हैं आपने एग्ज़ाम बहुत सारे दिए भी होंगे, आप दे भी दे भी रहे होंगे। जब भी कोई डिपार्टमेंट या कोई रिक्रूटमेंट एजेंसी होती है ऑब्जेक्शन फिल करवाती है आपसे, तो फाइनल आंसर की ज़रूर देती है। तो फाइनल आंसर की आपकी RRC ग्रुप डी में भी डेफिनेटली आएगी, आप इस चीज़ के लिए टेंशन मत लीजिएगा बिल्कुल। और RRC group D का क्या सिलेक्शन प्रोसीजर रहने वाला है, कब कब क्या क्या करने वाले हैं, ये इसका नोटिस जो है आरआरसी ने पहले ही आपको दे दिया है कि जनवरी तक आपका पीटी कंडक्ट करा लेगा और अप्रैल से मार्च तक आपको जो है भर्ती जो है कंप्लीट करा लेगा, आपको सिलेक्शन कंप्लीट दे देगा। तो अब मैं आगे बात करता हूँ कट ऑफ की। तो देखिए, जब आपके शिफ्ट के अंदर सवाल गलत पाए जाएंगे या फिर बहुत ज़्यादा बोनस मार्क्स आपको मिल जाएंगे दो या तीन, तो कट ऑफ पर भी उसका इम्पैक्ट पड़ता है। कट ऑफ भी आपकी कम या ज़्यादा हो सकती है। ऐसा नहीं है कि आपके बोनस में दो मार्क्स मिले लेकिन कट ऑफ आप डिक्रीज हो गई बहुत आई, तो कप तो कट ऑफ पर भी आपका एक या दो मार्क्स का जो है इम्पैक्ट ज़रूर पड़ेगा। अगर आपको बोनस मिलता है या फिर आपके शिफ्ट के अंदर ज़्यादा सवाल जो है नेगलेक्ट हो जाते हैं। जैसा कि मेरे साथ एनटीपीसी में हुआ था, मेरे जो राइट सवाल थे, तीन मेरे राइट सवाल थे, लेकिन आरआरबी ने वो नेगलेक्ट कर दिए थे, एनटीपीसी ने वो नेगलेक्ट कर दिए थे, लेकिन उनका कोई बोनस मार्क्स नहीं था। तो मेरी जो मार्किंग हुई थी, जो मेरा परसेंटेज बना था, जो मेरे मार्क्स बने थे वो 97 में से बने थे, आउट ऑफ 100 में से। 100 को हटा दिया था, 97 उस समय मेरे ऑब्टेन्ड मार्क्स थे, total marks sorry obtained marks मेरे उसके अंदर 72 थे। तो इस तरीके से भी आपका R C R C C R R C group D में भी आपका इसी प्रकार से होने वाला है। तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको जैसे ही कोई नोटिस आपके लिए फ़ायदेमंद होगा उस पर वीडियो आपको मिल जाएगी और सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। तो बेल आइकन को भी आप प्रेस कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।